नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। आज की pension से जुड़ी हुई लेटेस्ट न्यूज़, ताज़ा अपडेट उन सभी पेंशन धारकों के लिए है जो दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था या कुष्ठ अवस्था में से किसी भी एक pension का लाभ ले रहे हैं, pension बनी हुई है। सरकार की तरफ से पेंशन धारकों के लिए एक बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। इस बार आपको बढ़ाकर pension सरकार देने जा रही है। यहाँ पर आप देख रहे हैं दो हज़ार सात सौ पचास रुपये है, तीन हज़ार रुपये हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर देखिए हमने एक छोटा सा स्क्रीनशॉट लगाया हुआ है जिसमें जो रुकी pension है लाभार्थियों की वह ट्रांसफ़र की जा रही है। देखिए यहाँ पर देखिए छः हज़ार रुपये हैं, छः हज़ार रुपये हैं, छः हज़ार रुपये हैं, यानी कि डबल लाभ आपको मिलने जा रहा है। और दोस्तों कुछ ऐसे पेंशन धारक भी हैं जिनको तीन हज़ार रुपये pension राशि दी जा रही है। कैसे आप यह रुकी हुई pension प्राप्त कर सकते हैं और कब तक, यानी कि किस तारीख तक यह राशि आपको pension की सरकार देने जा रही है, संपूर्ण जानकारी डिटेल वाइज में आज आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको बताते हैं कि किन पेंशन धारकों को इस बार बढ़ाकर pension सरकार देने जा रही है और किन लाभार्थियों की रुकी pension बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। देखिए दोस्तों, हम आपको डायरेक्ट ही राज्य सरकार द्वारा pension पोर्टल चलाया जा रहा है उस पर लेकर आ चुके हैं। यहाँ पर सबसे पहले पेंशन धारक का आप नाम देख सकते हैं। ये pension रजिस्ट्रेशन संख्या है, नंबर है। यहाँ पर पिताजी या माताजी का नाम देखने को आपको मिलेगा, पति का। उसके बाद यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर मोबाइल नंबर है, यहाँ पर आपका एड्रेस भी किसी का दिया हुआ है, किसी का नहीं दिया गया है। यहाँ पर दोस्तों आप धनराशि देख सकते हैं, किसी को तीन हज़ार रुपये दिए जा रहे हैं, यानी कि जिन पेंशन धारकों की सभी चीज़ें सही हैं उन्हें यहाँ पर तीन हज़ार रुपये मिल रहे हैं। कुछ ऐसे पेंशन धारक हैं जिनको प्रतिमाह दिए जाते हैं, कुछ ऐसे पेंशन धारक हैं जिनको तीन महीने के बाद चौथे महीने में तीन हज़ार रुपये pension के सरकार दे रही है। यहाँ पर देखिए कुछ ऐसे पेंशन धारक हैं जिनको चार हज़ार रुपये भी मिल रहे हैं। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर चार हज़ार रुपये हैं। इसके बाद थोड़ा सा हम स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि छः हज़ार रुपये भी पेंशन धारकों को दिए जा रहे हैं, जो कि रुकी हुई pension किस्तें हैं, ये लाभार्थियों के बैंक खाते में सरकार ट्रांसफ़र कर रही है। यहाँ पर पेमेंट देख सकते हैं, पेमेंट रिलीज की जा चुकी है। यहाँ पर लाभार्थियों का बैंक खाता भी आप देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, आप किसी भी राज्य के पेंशन धारक हो सकते हैं। हरियाणा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, सभी राज्यों में सरकार अलग-अलग pension दे रही है। देखिए दोस्तों, जैसे उत्तर प्रदेश की बात करें यूपी पेंशन योजना के बारे में, तो जो ये तीन हज़ार रुपये हैं, यहाँ पर तीन महीने के बाद चौथे महीने में सरकार pension ट्रांसफ़र करती है, यानी कि दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था, इन तीन पेंशन धारकों को तीन महीने के बाद चौथे महीने में ये pension राशि दी जाती है। लेकिन उत्तर प्रदेश के जो कुष्ठ रोग से पीड़ित व्यक्ति हैं, पेंशन धारक हैं, उन्हें तीन हज़ार रुपये हर महीने सरकार दे रही है। लेकिन जिन पेंशन धारकों की रुकी pension किस्तें हैं तीन महीने की, चार महीने की या छः महीने की, हमने यहाँ पर आपको लाइव सबूत दिखा दिया है कि देखे देखे दोस्तों, यहाँ पर छः हज़ार रुपये रुकी pension की सरकार ट्रांसफ़र करती है, चार हज़ार रुपये भी यहाँ पर दिए जा रहे हैं। यदि आपकी भी pension किस्त है तो वह आपको मिल सकती है, लेकिन यहाँ पर आपको कुछ कार्य करने होंगे जब भी आपको यह लाभ दिया जाएगा। यानी कि कौन से आपको करने हैं, जिस राज्य में कुछ राज्य ऐसे हैं जिनमें ekyc कराया जा रहा है pension का ekyc, और कुछ राज्य ऐसे हैं जिनमें जीवन प्रमाणीकरण कराया जाता है, जैसे कि बिहार राज्य हो गया है। तो आप यदि आपके राज्य में ekyc कराया जा रहा है तो आपको ekyc करा लेना है, और ekyc के बाद आपको दूसरा कार्य करना है अपने बैंक से जुड़ा हुआ। इस बैंक में आपको, जिस बैंक में आपका बैंक खाता है उसमें आपको पैन कार्ड, पैन कार्ड के बाद आता है आपका आधार कार्ड, आधार कार्ड के बाद आता है आपका मोबाइल नंबर। जी हाँ दोस्तों, मोबाइल नंबर। इन तीन दस्तावेजों से आपको ये दस्तावेज आपको अपने बैंक में जाकर लिंक कराने होंगे अपने अकाउंट नंबर से। यानी कि यहाँ पर जब सरकार pension ट्रांसफ़र करती है तो वे आसानी से आपके बैंक खाते में पहुँच सके। और दोस्तों तीसरा सबसे बड़ा कारण है आपकी pension रुकने का, बैंक खाते में ना पहुँचने का। क्या है दोस्तों, वह है आपका pension एप्लीकेशन फॉर्म। जी हाँ दोस्तों, या मान लीजिए आपके पी एफ एम एस में एक्सेप्ट नहीं है, वेल इनवैलिड है, तो आपको pension नहीं दी जाएगी। यदि आपका आधार कार्ड में आ, नाम अलग है या फिर दोस्तों एड्रेस अलग दिया हुआ है, जेंडर महिला पुरुष ये भी अलग है, यानी कि pension एप्लीकेशन फॉर्म में आधार कार्ड में कुछ गलतियाँ हो रही है तो फिर भी आपकी pension को रोक लिया जाएगा। या फिर आपके अकाउंट नंबर में, आईएफएससी कोड में या ब्रांच में कोई गलती हो रही है तो फिर भी आपकी pension को रोक लिया जाएगा। आपको ये सभी गलती आपको ठीक करानी है। pension एप्लीकेशन फॉर्म की गलतियाँ सही कराने के लिए जो डॉक्यूमेंट है वह आपका सबसे पहले आधार कार्ड है, दूसरा है आपका मोबाइल नंबर, तीसरा है आपकी बैंक की पासबुक और आधार कार्ड। ये सभी आपके दो तीन दस्तावेज हैं। आपको जो भी आपका प्रखंड है, ब्लॉक है या फिर विकास भवन है, वहाँ पर जाकर आपको अधिकारियों के पास ये दस्तावेज जमा करने होंगे। इससे आपका एक हफ्ते के अंदर ही जो गलती हो रही है वह संशोधन में ठीक कर दी जाएगी। ठीक होने के बाद आपको जो रुकी pension किस्त है वह आपको दे दी जाएगी। लेकिन दोस्तों सरकार यहाँ पर देखिए, उत्तर प्रदेश राज्य के जितने भी पेंशन धारक हैं, दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, kushtawasta pension धारक, तो यहाँ पर दोस्तों सरकार ने अभी pension ट्रांसफ़र नहीं की है, यानी कि अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर महीने की pension को अभी ट्रांसफ़र नहीं किया गया है। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार यह बताया जा रहा है कि सरकार जनवरी से लगाकर कभी भी आपकी pension ट्रांसफ़र कर सकती है, यानी कि जनवरी 2023 में किसी भी तारीख से सरकार pension को ट्रांसफ़र करना प्रारंभ कर सकती है। दोस्तों अब बात करते हैं कि दो हज़ार सात सौ पचास रुपये किस राज्य सरकार लाभार्थियों को दे रही है। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आंध्र प्रदेश। जी हाँ दोस्तों, आंध्र प्रदेश, जो आंध्र प्रदेश राज्य के pension धारक हैं, उस राज्य में पहले लाभार्थियों को दो हज़ार पाँच सौ रुपये प्रतिमाह pension दी जा रही थी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर दो सौ पचास रुपये की बढ़ोतरी होने के बाद अब आप कह सकते हैं कि यहाँ पर एक जनवरी 2023 से दो हज़ार सात सौ पचास रुपये सरकार pension ट्रांसफ़र करना लाभार्थियों के बैंक खाते में प्रारंभ करने जा रही है। ये लाभ आंध्र प्रदेश लाभार्थियों को मिलने जा रहा है pension बढ़ोतरी के साथ। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।